दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि लास्ट वीडियो मैंने अपना इती गांडी.net से कैसे आप बाई कर सकते हैं मातरी कता रूपे के अंदर अपना एक डॉमेंड डॉमेंड जो की टॉप लेवल डॉमेंड में आता है पर उसे लेटेट काफी सारे कोशन मेंड से पूछे गए तो उसमें से ये कोशन पूछा गया कि आखिर कैसे इसको करेंट करें बलॉगर के साथ तो मेरे एक सब्सक्राइबर थे और उन्हें बोला कि आप इसके पर एक वीडियो बना दो तो यहां भी मैंने लॉगिन कर रखा है आपने ब्लॉगर के अंदर और गांडी.net के अंदर भी और यहां मैं आपको एक चीज़ और बता दू जिन लोगोंने मेरी वीडियो नहीं देखिए आई बटन पे क्लिक करके जाके देख लीजिए और पाई कर लीजिए डॉमें को डॉट कॉम डॉमें को मात रिकतर हो पे के अंदर क्योंकि एक उफर चल रहा है साहिद ये नौ नौमबर तक चलेगा जी हां ये नौ नौमबर तक चलेगा जैसे यहां देख सकते हैं अब्टूबर 9 से नौमबर 9 के बीच में तो आपने वो वीडियो मिस कर दी है तो है या आपका डॉमेंड शो कर रहा होगा या आपका अटीवी के टर जाके देख सकते हैं तो आपको सिंपलि क्लिक करना हैं आपको डॉमेंड के वपर डॉमेंड के बाद में या पे मेरे आपको स्चेशन यही रहेगा कि जो भी गूंदी.net के pre-define, जितने भी scene है, records है, उनको आप delete कर दीजे, और उसके बाहर में blogger हो connect करने का procedure करना, तो मैं आपने simply forever delete कर देता हूँ, यह सारे-सारे scene है, उसको text और records को, जाबर मैंने पहले सी pre-define scene है, वगेरा को सब को delete कर दीजे, अब यहाँ से आपको simply देना होता, मैं उसी में देता हूँ, तो मैं अपनी website को, जो भी मेरा domain में ने buy किया हूए, उसको connect करके दिखाऊँगा, इस blogger से, तो उसके लिए आपको simply करना पड़ेगा, setting के आपर click, यहाँ देज़कते हैं, यहाँ पर आपको blog का URL पेस्ट करना है, यहाँ से आप copy करके उसको पूरा-पूरा same to same paste कर देना, और उसके बाद में save के उपर करना click, यहाँ पर आप देज़कते हैं, error शो कर रहा है, इसका error का कारण यह है कि इसके आगे मैंने www नहीं लगाया, गांधी.net के इंदर डालने के लिए cnm records को, तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा वापस से गांधी.net के इंदर, यहाँ पर जाने के बाद आपको click करना पड़ेगा add के उपर, और यहाँ से type आपको select करना है, तो type मैं select करता हूँ cnm को, cnm select करने के बाद मैं आप दे सकते है name show कर रहा है, नेम के इंदर, आपको डालना यह www, जो कि यहाँ पर दिखा रहा है, तो इसको simply करना है copy, copy करने कवाद यहाँ पर करना है, past, और host name के इंदर आपको past करना है, यह जो ghs.google.com show कर रहा है इसको simply यहाँ से copy कर लेना है और वापे कर देना है पैस्ट और पैस्ट करने के बाद आपको create पे क्लिक करना है यहाँ पे आप देख सकते हैं cdm record इसमें save हो चुका है अब आपस से add or पे क्लिक करना है और एक और इसमे add करना है cdm के लिए करके तो यहाँ पे cdm लिया मैंने और इस बार जो नीचे के अंदर show कर रहा है इसको यहाँ से copy करके यहाँ पे इसके name के अंदर paste कर देना है और उसके बाद में host name के अंदर जो यहाँ पे googlehosted.com वाला जो इसमें show कर रहा है इसको यहाँ से पूरा पर copy करके आपके paste कर देना है और paste करने के बाद में simply click कर देना है create के ओपर यहाँ पर आप आप दे सकते हैं दोनों को दोनों यहाँ पे save हो चुके हैं और उससे पहले आप अपने DNS record के अंदर गांधी.net के अंदर गूगल के खुद के IP को जरूर सेव कर दीजिए यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि change your domain मतलब यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि आपके किसी भी दरगी की domain को mydomain.com को redirect करने के लिए www के ओपर यह बहुत ही जड़ा important होता है और इसके लिए आपको यह जो आपके Google के चार IP address है इनको आपको DNS record में save करना पड़ेगा तो जल्दी से मैं कर देता हूँ इसको save यहाँ से मैं करता हूँ इसको copy यहाँ से करता हूँ मैं add के ओपर click आपको type select करना A यहाँ पर यहाँ तो आप add the rate लगा सकते हैं यह अपनी website का नाम डाल सकते हैं तो मैं यहाँ पर simply करूँगा add the rate और यहाँ पर IPv4 address डाल देना है और create पर कर देना है click इसी तरीकी से बच्चे होए बाकी तीन IP address को आपके अपने DNS record के अंदर डालना है तो मैं जल्दी से डाल देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने सारे सारे Google के IP को यहाँ पर डाल दी है तो आपको अच्छे से select करके add के अंदर जाके एक को select करके और add the name के अंदर डाल के उन चारों को यहाँ पर डाल देना जो कि बहुत ज़्यादा important है आपकी website को redirect करने के लिए जैसे कि यहाँ पर इनोंने खुझने बताया है अब इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि we have not been able to verify your authority to this domain तो इसके आपको आपके इस domain को करना पड़ेगा verify इसके तो txt file है उसको आपको आपके kindly.net के dns record के अंदर save करवा के इसको verify करवाना पड़ेगा जो कि बहुत जादा important है आपके domain को run करने के लिए connect भी करवाने के लिए और हो सकता यही problem आप सभी के साथ हो रही हो जिन लोग ने भी comment कियेगी उनके domain connect नहीं हो रहा है blogger के साथ में तो यहाँ पर आपको click करना है simply console here in street के ओपर यहाँ आप देख सकते हैं इसके click के लिए इसके बाद में यह page open हो जाएगा Google का यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है verification failed for hosting invest.com DNS CNM के तुरू पर यहाँ पर एक option बता रहे कि आप कैसे इसको करना चाहते है verification यहाँ पर आप देख सकते हैं sign in के अंदर automatically gandhi.net को इसने select कर दिया है और उसके बाद add a txt file का इसने एक option दिया है और उसके बाद में add a txt record का इन्होंने having trouble करके दिया है option मैं simply करूंगा verify के अपर click यहाँ से ही आप से मांगेगा accept करने को तो आपको accept कर देना इसको यहाँ पर आप देख सकते है something is not right यहाँ मेरे ऐसा error आए आपको add पर click करने के बाद में select करना है txt mode को यहाँ आप आप देख सकते है txt option आ रहा है इस पर click करना है और click करने के बाद में जो भी verification का code था उसको आपके text value के अंदर paste कर देना है और name के अंदर simply add the rate आप select कर सकते है और उसके बाद click करना है create के ओपर यहाँ आप देख सकते है txt के अंदर add हो चुका है google site verification code इसके बाद आपको वापाज जाना है उसी link के ओपर जो कि था verification वाला google webmaster वाला और यहाँ से आपको click करना है verify के ओपर click करना है और check करना है कि अक्की बाद verify होता है या नहीं होता है जैसा कि आपने देखा था कि मैंने verify के ओपर click किया था और उसके बाद में error आगे थी मतलब verify नहीं हुआ था तो इसका main reason यहीं कि जब भी आप इस port को txt file को अपने country.net के dns record के इंदर डालेंगे तो आपको एक से लिए के और गंडा रुकना पड़ेगा जब मैं एक से लिए के डेर गंडा रुका उसके बाद में दिखिए यह लिखा हुआ आ गया congratulations you have successfully verified your ownership of hosting invest.com यहाँ देशकते हैं पुरी तरी के से verify हो चुका है मेरा domain name और उस बीच में मैंने cnm भगेरा लगा के भी ट्राइ किया उससे भी नहीं होगा तो वह भी आप ट्राइ मत करना आपको एक से लेकर डेर गंडा रुपना है इसके बाद में आपको simply click करना continue के ओपर यहाँ पर आपको वापस से अपने domain की detail इसमें में feel करनी पड़ेगी तो आप वापस से क्लिक करना set up third party URL for your blog और सुवात में www लगाना मत बूलना इसके बाद मैं simply click करता हूँ save के ओपर तो यहाँ आप देश्वकें सेंसेस्वली save हो चुपका है for just example.blogspot.com अब redirect हो जाएगा hosting invest.com के ओपर और कुछ दे बार HTTPS availability भी यहाँ पर show हो जाएगी इसके बार में आपको पता ही होगा कि 15-20 मिट यह लेता है और जो भी HTTPS redirect अपर availability इसके अंदर जो भी मेरा domain name है इसके अंदर on हो जाएगा तो मैं simply इसको refresh करके देखता हूँ जो भी मेरा domain है इसको तो अभी आप दे सकते हैं अभी यहाँ पर यह पुरी तरीके इसको open नहीं हो रही है मेरी जो website है अभी candy.net का page ही open हो रहा है तो हो सकता है इसके नदर भी एक सेले के डियर गंटा लगे तो हम एक सेले के डियर विंटे के बाद में चेक करूंगा और उसी की टाइम पर ही मैं HDPS redirect को भी on कर दूंगा तो यह आप कर देना और मैं आपको बता दूंगा कितना टाइम लगा तो दोस्तों मैंने अपनी website को verify कराने के बाद में DNS record सब कुछ upload करने के बाद में जब भी मेरी website open नहीं हो रही थी तो मैंने सुचा कुछ time रुपूंग और रुपने के बाद मैंने जब वापस refresh करके देखा तो जैसे कि आप यहां पर देश सकते हैं इस site cannot be reached आ रहा था और ऐसी रीडारेक्ट on है या नहीं है तो यहां पर देश सकते हैं इसको मैं रीडारेक्ट को on कर देता हूं www को अलब hosting invest.com रीडारेक्ट हो जाएगा डारेक्ली www के उपर और इसको कर देता हूं सेव यहां से आप जब कभी भी वेबसाइट बनाओ तो इस इसको चेक जरूर कर लें और हमेशा इसको रीडारेक्ट ही रखे क्योंकि एडिसंस के अप्लाई के टाइंग पर यह बहुत जाना इंपोर्डेंट होता है इसके कंड काफी जदा लोगों को एर्र आ रहती है एडिसंस रिजेक्ट कर देता है उनकी एप्लिकेशन को साइड डाउ कर सकती है और मैंने अच्छे से रिसर्च किया तो एक बाई सामने में बहुत अच्छी हेल्प करी और उन्होंने मुझे बताया कि क्या करना है तो बेसिकली आपको करना क्या मैं आपको बता देता हूं पर उससे पहले दोस्तों अगर आप नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब करिए मेरे चल्ल को सपोर्ट करिए मुझे क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी अच्छी वीडियो बनाता रहता हूं और इस वीडियो को जितना हो सब्सक्राइब उतना शेर कर दीजा अपने सारे दोस्तों के साथ हो सकता है उन्होंने भी गंडी.net का डॉमिन बाई किया और जैसे यहां पर दिखा देता हूं आपको जैसे कि यहां पर देख सकते हैं नेम डालते हैं नेम डाने के बार होस्ट नेम डालते हैं तो जो आपने होस्ट नेम डाला है उसको पूरा डालने के बाद माता पूरा पूरा वहां से ब्लोगर से कॉपी करने के बाद पैस्ट करन करना है और आपको वेट करना है कुछ टाइम का बेसिकली मैंने कर लाइप में किया था और सुबर जब मैं उठा हूँ लबग आठ से लगे 10 गंडे के बाद में तम मैंने चेक किया तो मेरी साइट रुनिंग पर है यहां आप लेख सकते हैं मेरी साइट चाओ तो उसको यूज कर सकते हैं अपनी वेबसाइट के लिए मैं आपको इसका लिंक देता हूँ इसके बारे में मैंने रहा कम्प्लीट बताया हुआ है आई बुटन में जा सकते हैं आप साथी सार यहां पर देख सकते हैं कि जो आप कैंट भी रिजडवा रहा था मैंने र का याद रखना है कि लास्ट में इनके कॉम के बाद में डॉट जरू लगा देना उसके बाद में वेरिफाई के लिए अप्लाई करना है वेरिफाई के टाइम पे आपको एक से लेगे दो गंटे रुपना है और यह जो गूगल के आईपी अडरस है इसको यहां पर डाल द वेबसाइट रुणिंग हो जाएगी आई होप कि मैंने आपकी प्रॉलम सॉल्व कर दी हो साथ इसाथ डबल डबल रिडारेक्शन पे चेक बॉक्स पे क्लिक जुरूर कर देना आपने ब्लॉगर के अंदा जा करके तो अगर आपकी प्रॉलम सॉल्व हो चुकी है तो आप इस वीडियो को कर दीजे लाइक कर दीजे शेयर अपने सारे दोस्तों के साथ अगर फिर भी अगर आपको ये विकार लगी तो आपको कर सकते हैं डिसलाइक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट कीजिए क्योंकि मैं आपके रहे से अच्छी वीडियो बनाता र मिलते में नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जय हीन जय वारत नमस्कार